अक्सर कहा जाता है रिकार्ड तो बनते ही तूटने के लिए हैं। यू तो क्रिकेट के हर खेल में ना जाने कितने रिकार्ड बनते हैं और तूटते हैं। लेकिन कुछ ऐसे रेकॉर्ड्स भी इतिहास के पन्नों में दर्ज हो जाते हैं जो शायद ही फिर कभी तूट पाएं। आज की इस वीडियो में हम क्रिकेट जगत के कुछ ऐसे ही रेकॉर्ड्स के बारे में आपको बताएंगे जिन्हें तोड़ पाना लगभग असंभव है। यदि आप भी एक क्रिकेट प्रेमी है तो यकीनन इस वीडियो में आपको काफी मज़ा आने वाला है। चलिए आज की रोचक वीडियो शिरू करते हैं। सर डॉन ब्रेडमेन को एक करिश्माई बल्लिबास के रूप में जाना जाता था। उन्होंने अपने करियर में केवल 52 टेस्ट मैच खेले जिसमें उन्होंने 796 रन बनाए। और ये रन उन्होंने 99.94 की आउसत के साथ बनाए थे। इस दोरान डॉन ब्रेडमेन ने 29 शतक लगाए थे जिन में 12 दोहरे शतक थे। उनके नाम सबसे शानदार बैटिंग एवरेज का रिकार्ड दर्ज है। जिसे तोड़ पाना आज के किसी भी बल्लेबास के लिए असंभव है। डॉन ब्रेडमेन के नाम ही सबसे अधिक दोहरे शतक का रिकार्ड भी दर्ज है। एवरेज के मामले में उनके बाद स्टीव स्मित का नाम आता है जिनकी बैटिंग एवरेज एकसर दश्मलव सेहतीस है। पहले और दूसरे स्थान की बैटिंग एवरेज में कितना फर्क है आप देख सकते हैं। 25 फरवरी साल 2001 को सर डाउन ब्रेडमन का निधन हो गया था। भारत ये टीम की पूर्व कप्तान महेंदर सिंग धोनी विश्व के एक मात रहसे क्रिकेटर हैं जिनकी कप्तानी में किसी भी टीम ने ICC की तीनों Champions Trophy अपने नाम की। भारत ने साल 2007 का T20 विश्व कप, 2011 का ODI World Cup और 2013 में Champions Trophy का खिताब अपने नाम किया। ये रिकार्ड ना तूटने की कई वज़े हैं। पहली वज़े तो ये की साल 2017 में ICC ने Champions Trophy को रद्द करने का फैसला कर लिया था। हालांकि 8 साल बाद 2025 में ICC ने एक बार फिर Champions Trophy कराने का फैसला किया है। लेकिन शायद ही विश्व में ऐसा कोई कप्तान होगा जो तीनों फॉर्मेट में अपनी टीम को जीत दिला पाए। इसलिए MS धूनी का ये रिकार्ड टूट पाना काफी मुश्किल है। नामुमकिन को मुमकिन बनाने का काम एंगलन के आफस्पीनर जिम लेकर निकर दिखाया था। लेकर इतिहास के पन्नों में अपना नाम हमेशा के लिए दर्ज करा लिया। हालांके सन 1999 में अनिल कुम्बले ने पाकिस्तान के खिलाफ एक पारी में दस विकेट लिये थे। और कुछ समय पहले नियूजिलेंड के गेनबाज एजास पटेल ने भारत के दस विकेट लेकर शानदार प्रदशन किया। लेकिन जिम लेकर का रिकार्ड तोड़ने के लिए गेनबाज को टेस्ट मैच की दोनों पारी में 10-10 विकेट लेने होगे जो लगभग असंभव सा है। श्रलंगा के दिगज गेनबाज मुथाया मुर्ली धरन ने अपने करियर में 1347 अंतराष्ट्य विकेट जटके। मुथाया मुर्ली धरन ने सन 1992 में अपने अंतराष्ट्य करियर की शिरुवात की थी और शिरुवादी दिनों में उन्हें अपने गेनबाजी एक्शन के कारण कुछ मुश्किलों का सामना भी करना पड़ा लेकिन समय के साथ मुर्ली धरन ने अपने आलोचिकों को करारा ज सन 1955 से लेकर 1968 तक भारती टीम का हिस्सा रहे उन्हें उनकी किफायती बॉलिंग के लिए जाना जाता है सन 1974 में इंग्लेंड के खलाफ मद्रास में हुए एक टेस्ट मैच में बापू नाडगर्णी ने लगातार 21 मेडेन और फेके उन्होंने इस टेस्ट मैच में कुल 32 ओवर किये जिसमें केवल 5 रन उन्होंने दिये इस दोरान 27 ओवर उनके मेडेन थे और इसमें से करीब 131 गेंदों तक उन्होंने बल्ले बाउसो को कोई रन बनाने का मौका नहीं दिया आज के आधुने क्रिकेट को देखते हुए ये रिकॉर्ड तोड़ना भी लगबग असंबव है क्रिकेट के भगवान कही जाने वाले सचिन तेंदुलगर ने जब सन्यास लिया तो हर क्रिकेट प्रीमी की आँखे नम थी लेकिन इसी के साथ हर किसी के भीतर एक खुशी भी थी क्योंकि सचिन ने एक ऐसा विश्वर रिकॉर्ड बनाया था जिसी तोड़ पाना किसी भी क्रिकेटर के लिए संभव नहीं होगा सचिन के नाम सव अंतराष्टिय शतक शामिल है उन्होंने कुल 49 ODI और 51 टेस्ट शतक लगाये थे फिलहाल सचिन के आसपास भी कोई अन्य बलेबाज नजर नहीं आता सचिन के बाद रिकी पॉंटिंग और विराट कोली का नाम आता है जिनके नाम 71-71 अंतराष्टिय शतक दर्ज है लेकिन रिकी पॉंटिंग अन्तराष्टि क्रिकेट से सन्यास ले चुगे हैं और विराट कोली के बारे में कुछ भी कहना मुश्किल है कुछ क्रिकेट एक्सपर्ट्स का कहना है कि विराट सचिन का रिकोर्ड तोड़ सकते हैं तो इससे कुछ इंकार करते हैं अब आपको क्या लगता है क्या विराट सचिन के 100 शतक का रिकोर्ड तोड़ पाएंगे अपना जवाब हमें कॉमेंट सेक्षिन में जरू बताएं सचिन के नाम सबसे अधिक अंतराष्ट्री रनों का रिकोर्ड भी है जिन्होंने अपने करियर में 34,357 रन बनाए है चोटा टेस्ट मैच 5 घंटे और 13 मिनिट में समाप्त हो गया ये मैच सन 1932 में आस्ट्रेलिया और साउथ अफरिका के बीच खेला गया इस मैच में साउथ अफरिका ने पहले बल्ले बाजी करते हुए 36 रन बनाए जिसके जवाब में आस्ट्रेलिया टीम 154 रन भी बना पाई दूसरी पारी में बल्ले बाजी के लिए उत्री देक्षन अफरिका की टीम महस 45 रन पर ही सिमट गई और इस तरहें आस्ट्रेलिया ने ये मैच एक पारी और बहतर रनों से जीत लिया इंग्लेंड के सबसे महान और राउंडर्स की सूची में शुमार विलफ्रेड रोट्स के नाम सबसे लंबा टेस्ट करियर होने का रिकार्ड दर्ज है उन्होंने 30 साल 315 दिन तक अंतरराश्ट्रे क्रिकेट खेला इतना ही नहीं विलफ्रेड के नाम सबसे अधिक उम्र में टेस्ट मेच खेलने का में रिकार्ड दर्ज है उन्होंने सन 1930 में वेस्ट इंडीज के खिलाफ 52 साल और 155 दिन की आयू में अपना अंतिम टेस्ट मेच खेला ब्राइन लारा का नाम भी सदी के महान तर्म क्रिकेटरों की सुची में शिमार है वेस्ट इंडीज के इस बल्लेबास ने साल 2004 में इंगलन के खिलाफ टेस्ट मैच की एक पारी में नाबाद 400 रन बनाए ये रिकार्ड तोड़ पाना आज के समय के किसी भी बल्लेबास के लिए बहुत मुश्किल है आज के समय में टेस्ट क्रिकेट में पूरी टीम भी 400 रन नहीं बना पा रही है ऐसे में विक्ती खिलाडी से 400 रन बनाने की उम्मीद करना किसी बाईमानी की तरह होगा हाला कि एक मैच में सरवाधिक रन बनाने का रिकार्ड इंगलिंड की ग्राहम गूच के नाम दर्ज है जिन्होंने 1990 में भारत के खलाफ एक मैच में 456 रन बनाए पहली पारी में ग्राहम ने 333 और दूसरी पारी में 123 रन बनाकर ये रिकार्ड अपने नाम किया किसी भी गेंदबाज के लिए हैट्रिक लेना यानि तीन बॉल पर लगातार तीन विगेट लेना एक बड़ी उपलब्दी मानी जाती है इतिहास में आज तक केवल एक गेंदबाज ऐसा हुआ है जिसने एक दिन में दो हैट्रिक लेने का कारनामा किया था सन 1912 में इंग्लेंड में आस्ट्रेलिया, साउथ ऐफरिका और इंग्लेंड के बीच एक त्रिकोनी टेस्ट सीरीज चल रही थी इस सीरीज में आस्ट्रेलिया की दिवंगत गेंबाज जिमी मैठ्थ्यूस ने साउथ ऐफरिका के खलाफ पहली पारी में हैट्रिक ली थी हालांकि क्रिकेट को अनिशितिताओं का खेल कहा जाता है और मैदान पर कौन से रिकार्ड बन जाए या तूट जाए इस बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता इसके अलावा भी अंतराष्ट क्रिकेट में ऐसे कई रिकार्ड्स है जिनकी बराबरी करना या उन्हें तोड़ पाना मुश्किल है अगर आप इन वीडियो का सेकंड पार्ट चाहते हैं तो कॉमेंट्स में लिखिए सेकंड पार्ट धन्यवाद